Hey guys, this is Monika Singh and welcome to our channel. So guys, आज हम बात करने वाले हैं UP B.Ed entrance exam 2021 की काउंसलिंग के बारे में। देखिए, एंट्रेंस एग्ज़ाम आपका हो चुका है, रिज़ल्ट आपका आ चुका है, अब वेट किया जा रहा है काउंसलिंग का। तो आज हम जानेंगे कि काउंसलिंग कब होगी, काउंसलिंग कैसे होती है, काउंसलिंग के लिए ज़रूरी Documents क्या हैं, जब आप काउंसलिंग करते हैं उस टाइम कौन से Documents चाहिए और काउंसलिंग पूरा हो जाने के बाद कौन से Documents चाहिए आपको कॉलेज में सबमिट करने के लिए, ठीक है। तो अगर बात करें काउंसलिंग कब होगी, तो आपकी काउंसलिंग अभी उसके लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। लखनऊ यूनिवर्सिटी की आप जब ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देखेंगे तो वहाँ अगर आप जानना चाह रहे हैं काउंसलिंग के बारे में तो वहाँ नोटिफाइड अभी नहीं किया गया है, वहाँ कमिंग सून या नोटिफाइड सून ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा। सो ये इसलिए देरी हो रही है क्योंकि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम्स हुए हैं तो उनका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है। और काउंसलिंग में या फिर आप जब कॉलेज में सबमिट करेंगे तो आपकी ग्रेजुएशन की फाइनल मार्कशीट है उसकी ज़रूरत होती है। तो जो अपीयरिंग स्टूडेंट्स हैं थर्ड ईयर वाले, उन्होंने फिल किया होगा। अब क्योंकि रिज़ल्ट नहीं आया है इस वजह से काउंसलिंग में देरी हो रही है। जैसे ही रिज़ल्ट आ जाएगा आपकी काउंसलिंग की डेट आ जाएगी और आपकी काउंसलिंग भी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, आगे बात होंगी कि काउंसलिंग कैसे होती है, तो वो हम देखते हैं। इसके लिए आपको एक मैनुअल के द्वारा मैं आपको समझाऊंगी कि काउंसलिंग का प्रोसीजर है वो कैसे होता है, आपको कैसा इंटरफेस देखने के लिए मिलता है, ठीक है। इसी के साथ कितने दिनों तक काउंसलिंग चलती है, तो पिछले साल का हमारे पास पीडीएफ है। पिछले साल 2020-21 का जो एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, मतलब सेशन 20 टू 2022, इसके लिए जो एग्ज़ाम हुआ था तो उसका पीडीएफ फॉर्मेट है काउंसलिंग डेट का कि क्या क्या कितनी कितनी रैंक तक किस किस डेट को हुए एग्ज़ाम, तो वो हम देख लेंगे एक बार, उससे आइडिया हो जाएगा क्योंकि दो साल से अभी वही चल रहा है, उसी पैटर्न पर काउंसलिंग कराई जा रही है, ठीक है। उसके अलावा Documents हम देख लेंगे, ठीक। तो information अगर आपको पूरी चाहिए तो वीडियो भी अंत तक पूरा देखिए, ठीक है। किसी को अगर आपको लगता है कि हेल्पफुल है वीडियो तो आप शेयर कर सकते हैं और फीडबैक ज़रूर दे सकते हैं आप कि अगर आप वीडियो कैसी लगी, कुछ कमी रही या कैसे भी, वो आप बता सकते हैं। इसके अलावा जो आपके बीएड फर्स्ट ईयर के लेसन प्लान्स हैं या असाइनमेंट फाइल्स हैं वो अपलोड की जा रही हैं, तो आगे आपको ज़रूरत पड़ेगी या इसके अलावा और किसी की भी ज़रूरत है तो आप प्रेफर कर सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगता है आप चेकआउट कर सकते हैं चैनल पर, ठीक है। तो देख लेते हैं हम काउंसलिंग के बारे में अब आगे। गाइज़, आपका जब काउंसलिंग शेड्यूल आ जाएगा तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। लास्ट ईयर हमारा जो प्रोग्राम था वो 19 नवंबर से शुरू हुआ था काउंसलिंग का, तो इसी तरीके से आपको देखने को मिलता है। ये जो काउंसलिंग है वो कितने दिनों में पूरी हो रही है, आप देख रहे हैं कि 19 तारीख से शुरू हुआ और यहाँ 27 तक कंफर्मेशन है, ठीक है। तो ये आपको कितने दिन मिल जाते हैं? तीन तीन, नौ दिन मिल जाते हैं, जिसमें कि आप अपनी काउंसलिंग को कंफर्म करते हैं। पहले दिन में आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, सिंपली आपके नेम वगैरह के द्वारा रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, ठीक है। फिर तीन दिन आपको मिलते हैं रजिस्ट्रेशन प्लस चॉइस फिलिंग के लिए। अगर फर्स्ट डे रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो नेक्स्ट फिर थ्री डेज़ में आप रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग तीनों कर सकते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, आप जो चॉइस फिलिंग करते हैं वो ध्यान से कीजिए, क्योंकि आप क्या करते हैं कि आपने आगे पीछे अगर कॉलेजेस, जैसे फर्स्ट नंबर पे आपको कोई और भरना था कॉलेज, आपने कोई अनदर कॉलेज फिल कर दिया, फिर आप बाद में परेशान होते हैं कि हमको ये कॉलेज तो चाहिए ही नहीं था, ये मिल गया तो अब क्या करें। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है। पहले ही एक लिस्ट तैयार कर लीजिए कि आपको कौन-कौन से कॉलेजेस फिल करने हैं और कम से कम आप पाँच छः कॉलेजेस फिल कीजिए, ठीक है। अगर आपकी रैंक अच्छी है तो तो अच्छी बात है, आपको गवर्नमेंट मिल ही जाएगा, लेकिन आपकी रैंक इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है। अब जो आपके गवर्नमेंट सीट्स हैं वो दस हज़ार हैं, तो एक से लेकर पंद्रह हज़ार तक के जो रैंक वाले स्टूडेंट्स हैं, स्टेट रैंक की बात हो रही है, तो उनके लिए गवर्नमेंट कॉलेज फिक्स है कि हाँ मिल जाएगा। उसके बाद वाले तो उनको कन्फ्यूज़न रहता है या फिर आप गड़बड़ कर देते हैं, मिल नहीं पाता है आपको कॉलेज, तो आप सोचते हैं कि अब क्या करें, ठीक है। तो इसलिए आप साइड में क्या रखे चलेंगे कि आपने गवर्नमेंट कॉलेज तो सिलेक्ट किया ही है, साथ ही साथ आप कुछ ऐसे प्राइवेट कॉलेज भी सिलेक्ट कर लें, पंद्रह हज़ार से ऊपर की रैंक वालों की बात हो रही है, ऐसे कॉलेज सिलेक्ट कर लें जिससे कि आपको आगे प्रॉब्लम ना हो। आपके आसपास कोई भी प्राइवेट कॉलेज हो जिसमें आप करना चाहते हो तो वो कर लें। कई बार ऐसा भी होता है आप दूर का कॉलेज फिल कर देते हैं और आपको मिल जाता है, आप सोचते हैं कि आप कैसे करें, हम डेली अप डाउन नहीं कर सकते या वहाँ रहने की कोई सुविधा नहीं है। तो इस चीज़ का खास ख्याल रखते हुए आप कॉलेजेस को चूज़ करेंगे, अपनी चॉइस फिलिंग करेंगे, जिससे कि आपका जब अलॉटमेंट हो तो आपको रिग्रेट ना हो कि ये करना था ये नहीं हो पाया, ठीक है। तो फर्स्ट फेज में आप देख रहे हैं रैंक कौन सी आ रही है, यहाँ पे वन टू फिफ्टी थाउजेंड की बात की जा रही है। तो ये एक से पचास हज़ार तक की रैंक, स्टेट रैंक वाले बच्चों की जो काउंसलिंग है वो फर्स्ट ये नौ दिनों में पूरी हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आगे आपका चॉइस फिलिंग के लिए एक और दिन आपको यहाँ मिलता है, फिर अलॉटमेंट किया जाता है, ठीक है। अलॉटमेंट में आप जो भी चॉइस फिलिंग करेंगे, प्रायोरिटी आप जिसको दे रहे हैं और सीट के अवेलेबिलिटी अवेलेबिलिटी के आधार पर आपको अलॉटमेंट हो जाता है, ठीक है। इसके बाद आप सीट कंफर्मेशन करते हैं पेमेंट करके। तो पेमेंट आपका शुरू में कितना होता है, यहाँ पे पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको पे करने होते हैं, जिसमें कि सात सौ पचास रुपये आपके नॉन रिफंडेबल होते हैं, किसी भी कंडीशन में वो रिफंड नहीं किए जाएंगे। मान लीजिए आपने चॉइस फिल कर ली, आपको कॉलेज अलॉट हो गया, ठीक है, और फिर आपने मन किया और फीस भी आपने सबमिट कर दी और आपको अपना एडमिशन नहीं लेना है, उस कॉलेज में नहीं लेना है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि ना हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं बीएड के साथ में, काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो आगे की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं किसी कंपटीशन के लिए, तो इसलिए वो क्या चाहते हैं कि उनको कॉलेज में जाना पड़े और अगर उनका सरकारी में आ भी जाता है तो भी वो प्राइवेट चूज़ करना चाहते हैं। तो मान लीजिए सरकारी में आ गया, फिर प्राइवेट करना चाहते हैं, ठीक है? या फिर आपने दिया था एग्ज़ाम, आपके कहीं और सिलेक्शन हो गया तो इस चक्कर में भी कई बच्चे छोड़ देते हैं या कोई और प्रॉब्लम हो गई तो नहीं कर पाते हैं। ऐसी स्थिति में सात सौ पचास रुपये जो होंगे वो आपके वापस नहीं आते हैं क्योंकि वो काउंसलिंग की फ़ीस होती है। इसके अलावा जो आपके पाँच हज़ार रुपये होते हैं वो वापस आ जाते हैं, ठीक है? तो ये आपका प्रोसेस होता है। इसके आगे जब हम चलते हैं तो सेकंड फ़ेज़ आता है, जिसमें पचास हज़ार एक से एक लाख चालीस हज़ार तक की रैंक वाले बच्चे लिए जाते हैं। इसके बाद फिर एक लाख चालीस हज़ार एक से दो लाख चालीस हज़ार तक लिए जाते हैं। इसके बाद फिर आगे के लिए जाते हैं, ठीक है। अब जब तक ये फ़ेज़ फोर तक पूरे हो जाते हैं जितने भी कैंडिडेट, उसके बाद में अगर कुछ बचता है या आपका रह जाता है तो आप पूल काउंसलिंग करवाते हैं, ठीक है। यहाँ आपको मौका दिया जाता है। पूल काउंसलिंग में भी अगर नहीं हो पाता तो फिर हम डायरेक्ट एडमिशन होते हैं, ठीक है। डायरेक्ट एडमिशन कैसे? आपके आसपास जो भी प्राइवेट कॉलेज है, क्योंकि डायरेक्ट एडमिशन है या पूल है, जो भी हायर रैंक हो जाती है, मतलब कि फ़ेज़ वन के बाद तो सारे के सारे प्राइवेट कॉलेज ही मिल पाते हैं फिर। तो उसमें क्या डायरेक्ट करने पे क्या होता है कि आप किसी भी कॉलेज में पता कर सकते हैं कि वहाँ पे सीट अगर अवेलेबल है तो आप वहाँ जाके डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। और डायरेक्ट एडमिशन आप ले रहे हैं या फिर काउंसलिंग के थ्रू ले रहे हैं, वहाँ पर जो फ़ीस होती है प्राइवेट की वो सेम ही रहती है, कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। हाँ, ऐसा हो सकता है कि आप एक साथ पे नहीं कर पा रहे हैं तो आप इंस्टॉलमेंट में पे कर लें, ऐसा आप कॉलेज में बात कर सकते हैं, ठीक है। या इसके अलावा थोड़ी बहुत कम ज़्यादा की बात होती है तो वो भी कॉलेज में जाके हो जाया करती है। तो जैसे फर्स्ट फेज़ का आपका ये जितना भी था प्रोसेस ये चला था, उसी के अनुसार आगे आपका देखिए आपको देखने को मिल रहा है ये सेकंड फेज़ का हो जाता है, ये थर्ड फेज़ का, फोर्थ फेज़ का, इस तरीके से ये प्रोसेस चलता है, ठीक है। तो ये आपकी इस तरीके से पूरी हो जाती है काउंसलिंग का शेड्यूल। अब यहाँ हम देख लेते हैं मैनुअल। काउंसलिंग प्रोसेस का मैनुअल दिया गया है, मतलब किस प्रकार से आपको देखने को मिलता है, यहाँ पे किस पर आप फिल करेंगे चीज़ों को, ठीक है। जितनी भी इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं वो कैसे दिए होते हैं। तो देखिए आपकी जब काउंसलिंग हो रही होती है तो काउंसलिंग आप जब ऑनलाइन कराएंगे तो यहाँ पर आपको जो ज़रूरी होता है वो क्या, आपने जो भी मोबाइल नंबर पहले दिया होगा, ठीक है, मोबाइल नंबर जो भी आपका होता है। इसके अलावा जो ईमेल आईडी आपने दी है उसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, क्योंकि वहाँ ओटीपी आता है मोबाइल नंबर पर, तो इसलिए आपको ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। आप जब जैसे लॉगिन भी करते हैं तो इसमें अगर आप फॉरगॉट पास अगर पासवर्ड भूल गए तो फॉरगॉट पासवर्ड करके आप इनके द्वारा पासवर्ड भी फिर से सेट कर सकते हैं, तो इसलिए ये ज़रूरी है। तो वही होना चाहिए जो आपके रजिस्ट्रेशन के टाइम पर था। इसके अलावा जो आपकी बैंक अकाउंट डिटेल्स चाहिए होती हैं, ठीक है, क्यों? क्योंकि जब आपकी रिफंडेड फ़ीस होती है वो कहाँ आएगी, बैंक अकाउंट में आएगी। तो यहाँ पर प्रायोरिटी दी जाती है कि या तो आपका ही हो बैंक अकाउंट, आपका ही होगा तो ज़्यादा अच्छा है, वरना फादर या मदर का भी बैंक अकाउंट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ रजिस्ट्रेशन फॉर काउंसलिंग ये शुरू होता है। तो ये जो लिया गया है इंटरफेस, ये लिया गया है रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का। बाकी सभी में ऐसा ही शो होगा। सी सी एस से भी आप जैसे करते हैं तो इसी तरीके से आप जब लॉगिन करना शुरू करेंगे तो ऐसे ही आपको नज़र आने वाला है। आप क्या करेंगे, आप लखनऊ विश्वविद्यालय की सीधी सी वेबसाइट पर जाएंगे, ठीक है, या फिर जहाँ से आपने फिल किया है तो आपको डायरेक्ट लिंक भी मिल जाता है। सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम है, वहाँ से भी आपको लिंक मिल जाएगा अगर आप ओपन करते हैं काउंसलिंग के लिए। तो सबसे पहले क्या आएगा, कैंडिडेट लॉगिन आएगा। तो कैंडिडेट लॉगिन में आप यूज़र आईडी डालेंगे रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो भी आपकी रही होगी, ठीक है। पासवर्ड डालेंगे, पासवर्ड अगर भूल गए हैं तो आप फॉरगॉट पासवर्ड करके यहाँ से उसको रीसेट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके आगे जब हम चलते हैं तो इस तरीके से कुछ इंटरफेस खुल के आता है, आपका पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आप देख पा रहे हैं आपको क्या क्या शो हो रहा है। यहाँ पे एप्लीकेंट डिटेल, आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। फिर यहाँ एडमिट कार्ड डिटेल आ जाता है जो आप पहले ही ले चुके हैं, स्कोर कार्ड आपने डाउनलोड कर लिया होगा। और यहाँ लास्ट ही ऑप्शन आता है काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन का, जहाँ आपको क्लिक करना होता है, ठीक है। तो आप आगे देखेंगे, अभी ये आ गया काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन, शो कर दिया है यहाँ पर ये, ठीक है। फिर यहाँ पर ये आता है क्लिक फॉर काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन, तो आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद जब आगे चलते हैं तो इस तरीके से कुछ ओपन होके आ जाएगा आपका डेटा। रजिस्ट्रेशन नंबर आ रहा है, फादर नेम आ रहा है, date of birth, mobile number, ठीक है। और क्या आ रहा है यहाँ पे, जो भी आपने स्ट्रीम ऑप्टेड की है बीएड के लिए वो आ जाती है। किस बेसिस पर आपके आती है, ये ग्रेजुएशन बेसिस पर आती है। इसके बाद यहाँ पे candidate name, mother's name, email ID और, और कोई मोबाइल नंबर दिया होता है आपने अल्टरनेट, तो वो आ जाता है। फेज़ वन है तो फेज़ वन की शो करेगा, फेज़ टू में आप कर रहे हैं अप्लाई काउंसलिंग के लिए तो वो शो करेगा, ठीक है। इसके बाद आती है आपकी, देख रहे हैं यहाँ पे कैंडिडेट बैंक डिटेल्स। तो आगे आ जाते हैं हम, तो बैंक डिटेल आ जाएगी। क्या क्या फिल करना होता है आपको, आपका नेम आ जाएगा, ठीक है, अकाउंट नंबर आ जाएगा, बैंक का नेम आएगा, ब्रांच सिटी आएगी, I F S C code आएगा, फिर अकाउंट नंबर को फिर से कंफर्म करना होगा, ब्रांच नेम आप लिखेंगे, ठीक है। इसके बाद ये आपके नज़र आ जाएगा कि फ़ी दे रखी है सात सौ पचास और एडवांस कॉलेज फ़ी है पाँच हज़ार, टोटल हो जाता है आपका पाँच हज़ार सात सौ पचास। इसके बाद जब हम आगे चलते हैं तो क्या होगा, आप सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर लेंगे और देखिए तो यहाँ पर ये आपके वेरिफिकेशन कोड, उसके बाद ये लास्ट होता है आपका वेरीफाई यहाँ कर देते हैं। इसके बाद आपका यहाँ जनरेट ओटीपी, ओटीपी जनरेट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर आपका ओटीपी आ जाता है, ठीक है। ओटीपी आप जब डालेंगे उसके बाद में आप कंफर्म कर देंगे, सबमिट कर देंगे। तो सबमिट करने के बाद में यहाँ आप सबमिट पे क्लिक कर देते हैं तो फाइनल आपका हो जाता है। फिर आप आगे चलते हैं तो आपको फ़ी पे करना होता है। फ़ी पे करने के लिए आप कोई भी credit card, debit card, internet banking कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो मान लीजिए आपने डेबिट कार्ड यूज़ किया, आप कार्ड नंबर मेंशन करते हैं, एक्सपायरी डेट मेंशन करते हैं, सिक्योरिटी कोड मेंशन करते हैं। सिक्योरिटी कोड क्या होता है, जो आपके डेबिट कार्ड पर पीछे होते हैं, थ्री नंबर्स का मोस्टली होता है, ठीक है। पे नाउ करेंगे तो आपकी जो फीस है वो पे हो जाती है, ठीक। तो इस तरीके से आपका ये ओपन होके आ जाता है। डिटेल्स आ गई ना, आपने जो जो फिल किया था, पर्सनल डिटेल्स तो पहले थी ही, राउंड आ गया आपका कौन सा था, कैंडिडेट बैंक डिटेल्स आ गई जो आपने फिल की।
इसके आगे जब हम चलते हैं तो पेमेंट यहाँ पर आपको शो कर देगा ये, ठीक है। पेमेंट हो जाती है तो पेमेंट डिटेल्स आपकी शो कर देते हैं। फिर आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हो। प्रिंट ये ज़रूर कर लेना है क्योंकि ये ज़रूरत पड़ेगी आपको जब आप कॉलेज में सबमिट करोगे तो फ़ी रिसिप्ट मांगते हैं, ठीक है। पेमेंट जो आपने की है उसकी डिटेल्स आपको चाहिए होती हैं। तो उसके बाद ये तो यहाँ पर पूरा हो गया, आपने फ़ी सबमिट कर दी। इसके बाद आपको प्रेफरेंस कैप्चरिंग, आपको प्रेफरेंस फिल करना होगा कि आपको क्या कौन कौन सा कॉलेज चाहिए। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जैसे आपकी काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन यहाँ पर हो जाता है है ना, इसके तुरंत बाद ही आपको ये ऑप्शन भी ओपन होके मिल जाएगा आगे, जो जिस डेट के लिए लिखा होगा क्या प्रेफरेंस चूज़ करना है आपको, तो कॉलेज प्रेफरेंस यहाँ आप सिलेक्ट कॉलेज फॉर काउंसलिंग करेंगे तो आपका कॉलेज के यहाँ पर सिलेक्ट करने के लिए क्या आएगा सबसे पहले देखिए, कुछ जनरल सी बातें पूछते हैं ये कि जेंडर पूछ लेते हैं और पूछते हैं फाइनल ईयर में ग्रेजुएशन था या नहीं, तो उसको करते हुए आप सेव एंड कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ते हैं। आगे चलते हैं तो आपसे सबसे पहले आपका जेंडर, ये अच्छा ये तो चीज़ पहले आगे, इसके बाद में नीचे क्या आता है आपका यूनिवर्सिटी नेम पूछा जाता है। यहाँ पे रोहिलखंड है तो इन्होंने रोहिलखंड चूज़ किया था। मान लीजिए सी सी एस है तो आप सी सी एस चूज़ कर लेंगे। एक यूनिवर्सिटी चूज़ करेंगे उसी के सारे कॉलेजेस आपको चूज़ करने होते हैं। ऐसा नहीं आप कर सकते कि अलग अलग यूनिवर्सिटी से अलग अलग कॉलेज चूज़ कर लें, ठीक है। तो ध्यान से कीजिएगा जो कि जो भी आपके आसपास हों उस हिसाब से, ठीक है। जैसे ही आप यूनिवर्सिटी यहाँ सेलेक्ट करते हैं तो उसके बाद में यूनिवर्सिटी सेलेक्ट होती है, आपके सारे कॉलेजेस यहाँ शो करना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। यहाँ आपके कॉलेजेस के कोड, नेम, सब कुछ, कॉलेज टाइप कौन सा है, सब कुछ शो होना हो जाता है, ठीक है। यहाँ आप ऐड का साइन आता है, जैसे ही ऐड करते जाएंगे जो पहले ऐड करेंगे वो आपका पहले ऐड हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ क्या लिखा हुआ है देखिए, there is no limit for choosing colleges, कोई लिमिट नहीं है, तो कम से कम छः सात कॉलेज आप चूज़ कर लीजिएगा जिससे कोई प्रॉब्लम ना हो, ओके। हालांकि अगर रैंक अच्छी है तो आराम से आपका पहला जो आप चूज़ कर रहे हैं वही जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या किया है, ऐड कर लिए कुछ कॉलेजेस, ठीक। यहाँ से आप रिमूव वगैरह भी कर सकते हैं, चेंज प्रेफरेंस भी कर सकते हैं, पहले नंबर पर कौन सा रखना है, दूसरे नंबर पर अगर आपका माइंड चेंज हो जाता है तो, ठीक। इसके बाद जो आप आगे चलते हैं तो आप लॉक करने के लिए I agree पे पहले टिक करेंगे यहाँ, उसके बाद लॉक चॉइस कर देंगे, ठीक है। लॉक चॉइस करने के बाद में आप आगे करते हैं save and continue. Lock choice करते ही आपकी ये डिटेल्स भी शो करना शुरू कर देगा। कॉलेज प्रेफरेंस जो आपने किया था, फिर सिलेक्टेड कॉलेज आपके शो हो जाएंगे, इसे भी आप प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है। वैसे ये ज़रूरी नहीं है, ना चाहे मत कीजिए प्रिंट, कोई आवश्यकता नहीं है, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर डिसीजन मेकिंग में क्या आता है आपका, आपके अलॉटेड कॉलेज शो करना शुरू करेगा, तो डिसीजन मेकिंग ये आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो आ, ये जब आगे आता है तो यहाँ क्लिक कर देते हैं आप। इसके आगे जब आप चलते हैं तो ये देखिए जो भी आपको कॉलेज मिला होगा वो यहाँ शो करना शुरू कर देता है। यूनिवर्सिटी नेम आ जाता है, कॉलेज का नेम आ जाता है, ठीक है। फ़ीस आपकी यहाँ शो करना चालू कर देता है कि आपको अगर और भी एक्स्ट्रा फ़ीस पे करनी है तो वो यहाँ शो करना शुरू कर देगा। अगर आपकी रिटर्न होनी है, रिफंड होनी है तो वो यहाँ शो कर देगा। एक्स्ट्रा जानी है तो भी, कम जानी है, एक्स्ट्रा फ़ीस जा रही है आपकी तो आप और यहाँ पर सबमिट कर देते हैं, ठीक है, पेमेंट के थ्रू। और अगर उतने में ही काम हो गया था जो आपने सबमिट किया था तो वहाँ आपको कुछ और करने की, पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है।
आप फिर आगे चलते हैं तो अगर ज़रूरत पड़ती है पे करने की तो उसी प्रोसेस से आप यहाँ पे कर देते हैं। इसके बाद ये आपका अलॉटमेंट लेटर आपको यहाँ से डाउनलोड करना होगा। आपका यहाँ ये काउंसलिंग का प्रोसेस पूरा ख़त्म हो जाता है। अलॉट अलॉटमेंट लेटर आप यहाँ से क्या करते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। ये सारा का सारा इंटरफेस आपको इस तरीके से शो होने लगता है। जितनी भी आपकी चीज़ें थी, डिसीजन मेकिंग वगैरह सब कुछ यहाँ आ जाती हैं, ठीक है। अलॉटमेंट लेटर है, आपको यहाँ देखिए शो करेगा कि यहाँ ऑप्शन दे रखे होते हैं ना, ये ऑल पर आप क्लिक करते हैं, अलॉटमेंट लेटर का यहाँ ऑप्शन आएगा, वो यहाँ आप डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्लिक here पे आ गया, अलॉटमेंट लेटर आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, ओके। अब देखिए आपका कॉलेज हो गया अलॉट। अब क्या करना है, आपको अपने कॉलेज में जाकर रिपोर्ट करना होगा, ठीक है। आपको दो तीन दिन दिए जाते हैं तो आप रिपोर्ट करेंगे अपने कॉलेज में और वहाँ जाके सबसे पहले आप पता कर लेंगे आपको Documents कौन कौन आपको कौन से हैं। इनके अलावा आप एक बार कॉलेज जाकर ये कंफर्म कर लें, वहाँ लिस्ट लगा होगा कि आपको कौन कौन से Documents चाहिए, ठीक है, अपने एडमिशन के टाइम पे। तो बाकी ये हो, होते हैं जो आप पहले से तैयार रखेंगे। कुछ क्या है, सबसे पहले अलॉटमेंट लेटर जो आपने डाउनलोड किया, एप्लीकेशन फॉर्म जब आपने रजिस्ट्रेशन किया था बीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए, वो वाला एप्लीकेशन फॉर्म आपके पास होगा। वो पीडीएफ हो तो वो डाउनलोड कर लीजिएगा, और अगर प्रिंट आउट रखा हुआ है अच्छी बात है, नहीं है तो आप अपना लॉगिन करने के बाद में एप्लीकेशन फॉर्म आपको शो होता है, वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया होगा, अच्छी बात है, नहीं किया तो कर लीजिए। स्कोर कार्ड डाउनलोड कर लेंगे। फ़ी रिसिप्ट जो आपको बताया था वो आपको प्रिंट आउट चाहिएगा। काउंसलिंग में जो आपने फ़ी पे की है उसकी फ़ी स्लिप। इसके बाद में जब आप आगे चलते हैं तो क्या आ रहा है आपका, सभी मार्कशीट टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन आपने लगाया है, हायर एजुकेशन तो ग्रेजुएशन, पीजी यूज़ किया आपने रजिस्ट्रेशन में तो पीजी की मार्कशीट भी चाहिएगी, ठीक है। आपको प्रिंट जो कॉपी है, फोटो कॉपी है, वो तो लेके जानी है, साथ ही साथ आपको रियल मार्कशीट भी लेके जानी होती है, वो वहाँ पे शो करनी होती है, ठीक है। इसके बाद आधार कार्ड है आपका तो फोटो कॉपी और रियल दोनों, पासपोर्ट साइज फ़ोटो, तो आप पासपोर्ट साइज फ़ोटो जो है वो कम से कम दस पंद्रह अपने पास रखिएगा, दस से पंद्रह, ठीक है, क्योंकि आठ दस यूज़ हो जाते हैं। इसके बाद आपका इनकम सर्टिफिकेट लेटेस्ट होना चाहिए, वहाँ इनकम सर्टिफिकेट पे लिखा भी होता है कितने साल के लिए मान्य है, ठीक है, तो उस तो अभी से आप दे सकते हैं, सर्टिफिकेट आपका टाइम से तैयार हो जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट आप देख लीजिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, वेटेज कौन सा, अगर एनसीसी वगैरह किया है, ऐसा कुछ आपने फिल किया था रजिस्ट्रेशन के टाइम पे तो वो सर्टिफिकेट चाहिएगा, ठीक है। आपने गैप वगैरह किया हुआ है या किसी और यूनिवर्सिटी से किसी और यूनिवर्सिटी में इस तरीके से कुछ चल रहा है तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए होगा। इसके बाद आपका क्या है, हेल्थ सर्टिफिकेट आपको बनवाना होगा, ठीक है, टीसी कॉलेज से मिली होगी, कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए हो तो। उसके बाद स्टैम्प पेपर का हो जाता है कि कॉलेज वाले स्टैम्प पेपर का भी बोलते हैं, इसमें बेसिक सी आपकी information लिखी होती है, आपका नेम, फादर्स नेम, ये सब चीज़ें लिखी होती हैं, ठीक है। तो अगर कॉलेज वालों से पता कर लीजिए, अगर ये चाहिए तो आपको ये भी सबमिट करना होता है। इसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट है तो वो वो भी आप पता कर सकते हैं कॉलेज से, ठीक। तो I hope सारी information आपको इस वीडियो में मिल गई होगी। इसके अलावा भी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। फीडबैक ज़रूर दीजिए अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, और किसी काम भी आ सकती है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक। तो आगे वीडियो के लिए आप जुड़े रह सकते हैं। Thanks for watching.